कि यह गाइज गुड मॉर्निंग वेलकम टू माय नीव लॉग तो फिर से एक नए व्लॉग में स्टार्ट कर रहा हूँ और मेरा चस्मा कैसे लगा है कमेंड में जरू बताना नहीं चिस्मा लिया मैंने वो तोड़ा खराब हो गया था चोटा हो गया तो नहीं ले लिया तो चस्मा कैसे लगा कमेंड में जरू बताना और अभी एक इंट्रेस्टिंग चीज में आपको दिखाने वाला हूँ जैसा कि आपको पता ही होगा होली फागुन मास में होती है इस अफ़सब पर यह फागुन मोचा बहुत धूमधाम से मनाया जाता है तो अभी हम पहुचने वाले मिकी एक्साइटेड है तू तो चलो चलते है आगे तो अभी हम पहुचते हैं मंदिर अटू शैम भागा के मंदिर को फूलों से सजाया जाता है वाव किसना थिपना क्या आगा को दिकार उत्री विक्टेड़ी हूँ बहुत ही यह सुन्दा रहे तो भी हम लोगा तुके हैं अपर बहुत ही पूजा करने के लिए कि तो दुछा रहा हुआ है अगर आप लेपर होली के टाइम में आरे तो बिल्गों रेकमेंड़ है अपने सापके लिए पूरे पटना सिटी में खाटू शाम बाबा के मंदिर का जलूस निकाला जाता है इस जलूस की जलकिया मैंने आपको अपने पिछले हरमंदी गली वाले वीडियो में दिखाई थी देखिए गाइट खाटू शाम बाबा के मंदिर को कितने सुन्दर सुन्दर फूलों से सजाया गया है तो गाइट देखिए यापे कितनी साड़ी सुन्दर सुन्दर पिछकारियों से भी से सजाया गया है फागन मोटसब है इसलिए इसे पिछकारियों से सजाया गया है कितनी से सजाया गया है कि अब आरती होने वारिये और आप भी आईए मेरे साथ खाटू शाम बाबा का शिरवात लीदिये कितनी साथ खाटू शाम बाबा कि मंदिर होली का टाइम होती सजाया होता है अब आपको अब आपको मज़ा हो जाएक दुगना तो यह पर खुली के पिछकारे टंगी हो यह अच्छे पूल लगे हो यह पर अंदर आले की खुशिबू आ रही है झाले के खुश्ट लगे हो यह अच्छे ए क्वश्ट पर रखुली के शीक आपको यह अच्छे लगे हो यह भी है